मठी दिन अभीरल बर्शा का का कारण सुन्षरी को हरीनगर गाउपाली का वाड़ जार माँ पानी ले धान खेत दुबानमा परेकुछ हरीनगर गाउपालीका क्यारकु खडी टोल्ग्पूर्भामा धान खेत दुबान माँ परेकुछ चालिस पजाज जमीन जीचे एक दम चो डुब गेले दान सफ़ये रोपईये न शक लेके कोई रोपियों लेलके तो उस सफ़ये बरवादे भागले पाई न अखना चैर फीट उपवर जे जमीन सा उचैर फीट में दान अखना क्यों रोपते हैं क्यों लगे ते अस्थानी सरकार के बहुत कोशिश करे के बाद भी इसमनी से कुनों पहल करे का थीने कर लगे की वडाकार ले वहने छे गौपली का नजर अंदाज क्या रहल छे एकरा साफ किसान परती कुनों चास्वे ने शे की मोटा मोटे इसे कड़ोर रोपिया छती छे किसान के धान रोपिर उत्पादन गरने सोच का साथ अशार पंदर अगी नई रोपाई गरेको भाईपनी पानी को चापले गरता उत्पादन नई नहुने अबस्ता आएको हो मजदूर, हलो, ट्याक्टर रा मलमा लाखों खर्च गरेका किसान मा धान डूबान मा परेपची मौंगशिर मा धान भित्रियाउन नपाउन चिन्ता चाहे कुछा बाडी र बर्चाले धान बाली मात्र नभई तरकारी बाली र घर मा समेत पानी पसेकाले जन जिवन प्रभावित बने कुछा मानव बस्ती मा डूबान भईकारे किसान सहित सर्बसा धारन मार मा परेका छन पाईन उठे शे लेट्रिंग न जा है शे धिया आपता सब तकलीब काटे शे अपना डूबाल शे बंचा कर ले नहें चे गोर छापो छाप चे बहेतने केकनी मा पाईन धुके लिए सुनसरीका 14443 हेक्टर छेत्रफल मा धान खेती हुदे आएको मा दोए हजार बडी हेक्टर छेत्रफल को धान बाली बाडीर डूबान ले नस्ट भईको छा बाडीर डूबान कायमे रहेकाले किसान हरु थप चिन्तित बने का छन। तेसाईले बाडीर डूबान भईको छेत्रामा पानी निकास का लागी समन्धेत निकायली समयमा ध्यांदीन जरुरी छा